आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं आ, क्या क्या पढ़ेंगे पता है? करड़ी, सर्ट्स, सजातीय करड़ी, विजातीय करड़ी और संयुक्त करड़ी, संयुग्मी करड़ी, निरासन करड़ी। इन सभी फाइव टाइप्स की करड़ी यानी सर्ट्स के बारे में हम बिल्कुल डिटेल में बात करेंगे, विस्तार से बात करेंगे, बहुत मस्त तरीके से। जहर भी पी लो, जहर भी पी लो और मौत भी ना हो, अगर ऐसी चाहत है तो फिर इश्क कर लो। हेलो साथियों, मैं rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार PVR Study में। उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे और आप पढ़ने के लिए ही आए होंगे, है ना? सही बात बोल रहा हूं? चलिए, तो ये कंटेंट है जो मैं आपको दिखा दिया कि पढ़ना क्या क्या है इसमें। उसके बाद पढ़ना कैसे है, एक ही कॉपी ले लो, पेन ले लो और बैठ जाओ आराम से, और लिखना जरूर जितना पढ़ाएंगे, ठीक है ना। यहाँ पर कोई मौज मस्ती नहीं होने वाली, हूहा नहीं होगा, लिखना पड़ेगा और समझना पड़ेगा, नहीं आएगा तो पूछना पड़ेगा, ठीक है। और अपना नंबर भी देंगे लास्ट में, आप कुछ भी परेशानी है तो आप उसे हमसे कह भी सकते हो डायरेक्ट। हम्म, चलिए, धरती से जुड़े हुए आदमी हम। ऊपर कहीं कट गया क्या थोड़ा सा? ए भाई थोड़ा पीछे हो जा, ये सही हुआ ना? चलो तो आइए बात करते हैं। उसके पहले आ, आगे कुछ ये इंपॉर्टेंट खबर है कि क्वालिटी बैच का नेक्स्ट भाग 6 जनवरी को आ रहा है, इंतजार करिएगा पल के बिछा करके। टेलीग्राम पे हमें ज्वाइन कर लीजिए जिससे कि आपको सारी क्लासें मिल सकें। साथियों, सजातीय करणी क्या होती हैं? आपने सजातीय की अगर बात करें, आपने सुना होगा भाई हमारे मोहल्ले में शर्मा जी हैं, शर्मा जी हमारे बिरादर हैं। वैसे हम शर्मा जी नहीं, हम यादव जी हैं। यादव जी से वैसे आजकल दुनिया बड़ी खफा है, देख रहे होंगे आप माहौल में, है ना। तो बात हम ये सब क्यों कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर नाम कुछ ऐसा है। आपने सुना होगा आजकल पिछले कुछ वर्षों से यूपी नहीं पूरे देश में जाति धर्म पर लेकर के काफ़ी मतलब चर्चाएं हो रही, जोर शोर से माहौल बनाया जा रहा है, तोड़ो और राज करो वाला, है ना। तो मतलब समझो मैं कहना क्या चाहता हूँ, सजातीय मतलब समान जाति के, जैसे आप पंडित जी हैं, हम भी पंडित जी हैं, हाँ, समान जाति, मिश्रा जी मिश्रा जी, समझ रहे हो, शर्मा जी शर्मा जी, यादव जी यादव जी। तो एक समान जाति, एक समान कैटेगरी, यहाँ पर जो बात हो रही है वो एक कैटेगरी है, एक समान जाति, मतलब वही से आप समझ लीजिए। लेकिन जो व्यवहारिक बात बता रहा हूँ आपको ज़्यादा समझ में आएगी, ये थोड़ा कम आएगी। तो इसमें क्या है, सजातीय का मतलब एक प्रकार, एक विशेष प्रकार। जैसे अगर हम इस वाले में बात करें, मैथ वाले में जो हमारे यहाँ पास में है, तो दो या दो से अधिक करणियाँ जिनमें करड़ी वाला गुणनखंड एक समान हो, वह सभी करड़ी क्या कहलाती हैं, सजातीय करणियाँ कहलाती हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर देखो आप क्या है, रूट तीन है, तीन है, है ना, दिख रहा ना अलग अलग आपको। और अगर इसमें बात करें उसके आगे, यहाँ पे जितने भी हैं अगर आप इनके अंदर में देखेंगे तो सब में रूट तीन है। हेलो, हाँ अभी रिकॉर्डिंग हो रही है। और इसमें अगर आप देखेंगे फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ सभी में अंडर रूट की संख्या सेम है, बाकी जो नंबर उसके बाहर है गुणा में वो अलग है। समझ रहे हो? तो सजातीय का मतलब, मतलब इसके अगल बगल में कुछ भी हो लेकिन जो रूट के अंदर की संख्या है वो एक समान होनी चाहिए, वो सजातीय करणी कहलाती है। बहुत ईमानदारी से समझ लो, इस पे क्वेश्चन कंपटीशन में भी कहीं कहीं मिल जाता है, ठीक है। देखो और एग्जाम्पल ढेर सारा देख लीजिए। अभी एक्चुअली में मैं इसको पढ़ाया था, रिकॉर्ड किया था, और वो वीडियो की जो फाइल है ना मेरे भैया, वो क्या हुआ था रिकॉर्डिंग में, अब तो मैं लाइव कर रहा हूँ, रिकॉर्डिंग में ये वीडियो फाइल एम पी फोर नहीं हुआ था, कुछ और बन गया था, मुझे समझ में नहीं आया। उसकी साइज हो गई कितना पता है ए भाई, पचहत्तर जी बी का हो गया। पचहत्तर जी बी इंटरनेट की प्रॉब्लम नहीं है, मैं पंद्रह हज़ार हर साल रिचार्ज करता हूँ नेट का, तो नेट की प्रॉब्लम नहीं, प्रॉब्लम ये हो गई कि वो फाइल डिस्टर्ब हो गई। चलो और एग्जाम्पल देखें, जैसे सजातीय करणी में अंडर रूट फिफ्टीन यहाँ पर लिखा फोर, और अगर मैंने यहाँ पर लिख दिया चाचा लोग यहाँ पर उन्नीस, तो क्या ये सजातीय करणी है? आप कहोगे ऐसे कैसे बताएं, ये ठेव लिख दा एला। अब ये दोनों सजातीय करणी है क्या? नहीं है। काहे नहीं है? क्योंकि इनके जो अंदर की संख्या है वो क्या है, करणी वाली जो मुख्य संख्या है वो अलग अलग है, इसलिए दोनों सजातीय करणी नहीं है। ठीक है, समझ रहे हो ना? हम्म, और आगे बताएं, चलो। अच्छा, जैसे मान लो कि मैंने ले लिया यहाँ पर उन्नीस अंडर रूट यहाँ पर वन वन, यहाँ पर ले लिया इक्कीस अंडर रूट वन वन वन, ये दोनों सजातीय करणी है कि नहीं? बोलो, है ना दोनों सजातीय? क्यों ये सजातीय करणी इसलिए है क्योंकि, क्योंकि इनकी जो करणी वाली मेन संख्या है वो क्या है, करणी वाली मेन संख्या क्या है, सजातीय है, इसलिए क्योंकि समान है। ये भी एक सौ ग्यारह, ये भी एक सौ ग्यारह है, इसके आगे जो लगा उससे कोई मतलब नहीं है। बात समझ रहे हो ना? हम्म, समझ रहे हो? तो ये क्या है, सजातीय करणी है। समझ गए ना? कोई दिक्कत परेशानी डाउट नहीं ना? हम्म, समझ गए? आगे बढ़े, इसके बारे में और गहराई से भी हम आपको बताएंगे अगली नेक्स्ट क्लास में। और अगर आप PVR study application में देख रहे हैं तो आपको सारी गहराई से जानकारी इसी में बता देंगे। अगर आप इसे यूट्यूब पर डेमो वगैरह देख रहे हैं तो फिर आप ऐप में आएंगे तो आपको और विस्तार से बताया जाएगा, क्योंकि यहाँ पे टाइम बहुत कम मिल पाता है। ठीक है, और एग्जाम्पल देखिए, जैसे मान लीजिए हमने लिख दिया, भाई कुछ भी ले लो, इसे आप कोनो नई नई कुछ भी ले लो, ये हो गया ये हो गया, ये क्या है? सजातीय करड़ी। क्यों सजातीय है? क्योंकि इनके जो करड़ी वाला पद है, करड़ी गत जिसे बोलते हैं, वो क्या है? सेम है। अच्छा एक बात बताओ, एक बात बताओ तुम, वो का है ना भैया हो, अतना है और ई है एतरा का हो, और ई है एक सौ, अरे कुछ भी लिख दो, अस्सी है, एक सौ इक्कीस है। क्या ये सजातीय करड़ी है? कुछ लोग कह रहे होंगे हाँ है, कुछ लोग कहेंगे नहीं है। भाई करड़ी है ये नहीं है। जैसे कहा जाए कि क्या ईमानदार इंसान है कि चोर है, तो पहले तो ये देखो इंसान है भी कि ईमानदार चोर, बाद में देखना, क्योंकि इसका वर्गमूल पाँच हो जा रहा है, इसका ग्यारह हो जा रहा है, यानी ये करड़ी है ही नहीं। अंडरस्टैंड, समझ रहे हो ना, करड़ी है ही नहीं। आगे बढ़ें, कोई परेशानी नहीं ना? तो आप समझ गए करड़ी क्या है क्या नहीं है। हाँ, सजातीय करड़ी समझ गए। अगला है साथी मेरे विजातीय करड़ी। विजातीय करड़ी क्या होती है? ऐसी करड़ी जिसका करड़ीगत समान ना हो, अलग अलग हो, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। वो क्या होती है? विजातीय करड़ी कहलाती है। जैसे एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे आप देख सकते हो, जो मेरे सामने तस्वीर में दिख रहा है आपको, क्या दिख रहा है आपको? इसके अंडर रूट के अंदर की संख्याएं अलग अलग हैं। बोलो है ना, है ना बाबू भैया? देखो आज कमेंट नहीं देखूंगा मैं, सिर्फ ईमानदारी से जो पढ़ने वाले हैं वही देखेंगे, वही रुकेंगे इस क्लास में, बाकी सब नहीं रुकने वाले, क्योंकि सबके बस का नहीं है भाई। परीक्षा होती है, नौकरी का कोई वैकेंसी आती है, सबको थोड़ी मिल जाती है, उन्हीं को मिलती है जो मेहनत करते हैं दिल से। कोनो क्लास में आए जुगाड़ लगा लें, गुरुजी को स्क्रीनशॉट ले ले, पीडीएफ नोट दे दो, काहे फालतू पढ़े, फालतू काहे टाइम वेस्ट करें, टाइम लगाएंगे सोना बाबू के चक्कर में, समझ रहे हो? तो वही हासिल होगा। आजकल तो ये भी होता है ना, वो भी हासिल होता है ना यही हासिल होता है, वो भी गई ये भी गया। तो इसलिए इसमें मेहनत करेंगे, टाइम लगाएंगे तो ये पक्का है मिलेगा, उधर नहीं मिलेगा ये कुछ पता नहीं है, और मिलेगा भी तो क्या करोगे उसे। चलो समझ गए ना, आगे बढ़े। करड़ी के अंदर की जो ये संख्याएं हैं अंदर की, वो सभी अलग अलग हैं, ये सभी क्या है? विजातीय करड़ी है। जैसे और भी कुछ हम आपको बेहतरीन तरीके में ले चलें। यार मेरी आंख गड़ रही, पता नहीं क्यों आज सुबह से शाम हर समय स्क्रीन देखते देखते ना, पता नहीं कब तक चलेगी ये। देखो उन्नीस यहाँ पर लिख दिया वन फोर फाइव, छोड़ो, यहाँ पर लिख दिया पच्चीस वन फोर फाइव। ये क्या है? सजातीय करड़ी है, समझ रहे हो? ये क्या है? सजातीय करड़ी है, क्योंकि इनके अंदर के जो नंबर हैं ये वो सेम है। You understand? हम्म, कोई डाउट नहीं? आगे बढ़ सकते हैं अब। चलो भाई नेक्स्ट, संयुक्त करड़ी या कंपाउंड सर्ड्स, ये क्या होता है? जब दो या दो से अधिक करणियां आपस में जोड़ी या घटाई जाएं तो ऐसी करड़ी को संयुक्त करड़ी कहते हैं। ये करड़ी शुद्ध या मिश्रित दोनों हो सकती है। ये करड़ी शुद्ध या मिश्र दोनों ही हो सकती है, यानी उनको क्या किया जाए, जोड़ा या घटाया जाए बस, बाकी और कुछ नहीं। जैसे देखो यहाँ पर, यानी उनके बीच में क्या है, एक प्लस या माइनस का चिन्ह लग रहा है बस, और कुछ नहीं।
ठीक है, तो इसमें कुछ भी हो सकता है। संयुक्त करड़ी में कुछ भी हो सकता है, मतलब वो मिश्र भी हो सकती है, शुद्ध भी हो सकती है। जैसे देखो ये क्या है, ये दोनों क्या है, मिश्र करड़ी है ना। बताओ मिश्र करड़ी है कि शुद्ध है? सब पढ़ा चुका हूं, पिछला पार्ट नहीं देखे हो देख लेना, हाँ डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। चलो आगे बढ़ें, इस पे और भी एग्जाम्पल देख लीजिए। भैया मेरे कौन सा एग्जाम्पल पढ़ना है, सब विजातीय है ना। देखो विजातीय करड़ी और संयुक्त करड़ी, विजातीय तो देख ही लियो। संयुक्त करड़ी का मतलब कोई भी दो करड़ी आपस में किसी भी प्लस या माइनस चिन्ह के साथ जुड़ी हो, जैसे ये हो गया। हाँ अच्छा, ये इसको अगर बोलेंगे इसको, तो भैया ये करड़ी नहीं है, याद रखना। क्यों? क्योंकि ये करड़ी है ही नहीं। इसका वर्गमूल निकालोगे पूरी तरह से वर्गमूल निकल जाएगा, ये करड़ी है नहीं, तो इसको सजातीय विजातीय मत कहना। समझ में आया ना? यानी वो करड़ी होना चाहिए, और करड़ी कौन है या नहीं है इसके बारे में मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ, अच्छे से पढ़ा चुका हूँ, ढंग से पढ़ा चुका हूँ। ठीक है, आगे बढ़ें। कोई परेशानी किसी को, तकलीफ नहीं? चलो देखो यहाँ पे क्या पढ़ रहे हैं आप, संयुक्त करड़ी। संयुक्त करड़ी का मोटा मोटा मतलब समझ लीजिए कि कोई भी करड़ी जिसको किसी भी चिन्ह के साथ लगाकर लिख दिया गया हो, जैसे ये, हाँ ये, तो ये क्या हो गई, संयुक्त करड़ी हो गई। ये दोनों शुद्ध करड़ी भी हो सकती हैं, सजातीय भी हो सकती हैं, विजातीय भी हो सकती हैं। संयुक्त का मतलब उनमें आपस में एक जोड़ हो, एक गठबंधन हो गया हो बस। समझ रहे हो ना, गठबंधन का मतलब जान रहे हो ना। चलो कुछ भी मतलब इनके बीच में प्लस का लगा होना चाहिए चिन्ह, ठीक है। शुद्ध और मिश्र दोनों करड़ियां हो सकती हैं आपस में। अगला अगला, अगर आप कम समय में मैथ सीखना चाहते हैं ढंग से, और अगर आप यूट्यूब या फेसबुक पर इसे डेमो के रूप में देख रहे हैं, तो आप PVR study application में आ सकते हैं, क्योंकि एप्लीकेशन के अंदर आपको हम पूरा फुल पैकेज देते हैं और पूरा कोर्स ढंग से पढ़ने पर मैथ सिखाने की पूरी गारंटी होती है। ठीक है, एक बार जरूर आजमाएं, जो आप देख रहे हैं इससे और बेहतरीन मिलेगा, क्योंकि उसमें कोई भटकाव नहीं होगा। यूट्यूब पर क्या होता है, एड आ गया, कोई अच्छा सा वीडियो देख लिया मजेदार, उसमें लग गए, छोड़ो मैथ वैथ कहाँ मजा आ रही। इसमें रहोगे तो यही मिलेगा, तो दूसरा कुछ नहीं देखोगे, मन नहीं भटकेगा, है ना। चलिए, संयुग्मी करणी, कंजुगेट सर्ट्स, ये क्या होता है, ये कौन सी बला है भैया हो, ये कौन सी बला है जानते हो? एक ऐसी करड़ी जिनमें क्या होता है ना, प्रत्येक पद तो समान होता है। ए रुक जा यार, प्रत्येक पद क्या होता है? समान होता है, लेकिन उनके बीच में जो प्रयुक्त चिन्ह होता है वो असमान होता है। ऐसी करड़ी को संयुक्त करड़ी, संयुक्त कहते हैं, कहा संयुग्मी कहते हैं, कंजुगेट सर्ट्स कहा जाता है। और जैसे एग्जांपल के लिए देखो, ये पद वही है, यहाँ टू प्लस रूट तीन है, यहाँ पर भी टू है और रूट तीन है, लेकिन चिन्ह अलग है बस। इसका देखो, इसका संयुग्मी क्या होगा? अंडर रूट सात और माइनस का नौ, बस। समझ गए ना? कोई डाउट होगा तो बता देना। कंजुगेट सर्ट्स यही होती है, इनके और अभ्यास से प्रश्न यहाँ पे लिखे जा सकते हैं। आ, अभी मैं पढ़ाया था इसको एक बैच में, इसलिए मैं दोबारा से इसे बता देता हूँ। इनके बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं, जैसे रूट तीन हो गया, माइनस का नौ हो गया, तो इसकी जो कंजुगेट सर्ट्स अगर लिखना होगा तो रूट तीन प्लस का नौ हो जाएगा। ठीक है मेरे भैया? हाँ, जैसे ये हो गया, हाँ ये हो गया, ये अगर इसकी कंजुगेट सर्ट्स बोलेंगे तो ये हो जाएगा फिफ्टीन अंडर रूट उन्नीस और ये माइनस का तीन, बस हो गया, डन। ठीक है, कोई डाउट परेशानी तो बता देना। आगे बढ़े। हाँ, यूट्यूब पर अगर आप देख रहे हैं, पूरा फ्री सारा क्लास पढ़ना चाहते हैं तो PVR Study का जो हमारा दूसरा चैनल है, ऑफिशियल चैनल, मेरे नाम से ही है, rajkumaryadavsir math, आप इसे जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है संपूर्ण बैच के आगे के सारे भाग अब इसी पे आए। ठीक है, तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर लेना, जिससे कि आपको सारे पार्ट मिल सकें, क्योंकि मेन चैनल पर सारे कंटेंट इसके नहीं आते हैं। मेन चैनल होता है किसी और पर्पज से, बताएंगे किसी अगले वीडियो में। चलें, अगला क्या है? निरासन गुणनखंड। ये क्या होता है भैया? ये कौन सी बला है? देखो देखो मगर प्यार से, ऐसी दो करणियां, ऐसे दो शर्ट्स जिनको आपस में गुणा कर दें तब वो करड़ी ना रह जाएं, यानी कि ऐसे दो इंसान जिनका आपस में मिलन हो और फिर वो इंसान ना रह जाए। समझ रहे हो? इतने अच्छे कर्म करें दोनों मिल करके कि दोनों भगवान बन जाएं। हाँ, अब भगवान नहीं बनेंगे लेकिन भगवान के भक्त तो बन ही सकते हैं। यानी ऐसी दो करड़ी जिनका आपस में गुणा करें तो वो करड़ी ना रह जाए। मतलब समझ रहे हो? हम्म, जैसे दूध में एक ऐसी प्रक्रिया भी होती है जब वो दूध नहीं रह जाता है, दोबारा से दूध बन भी नहीं सकता, जैसे दही हो जाती है, है ना। दूध से दही बनने की प्रक्रिया को साइंस में क्या कहते हैं? जो साइंस वाले कैंडिडेट हैं बताना क्या कहते हैं, विज्ञान की भाषा में बताना। समझ रहे हो ना? तो देखिए मैं इसको समझा देता हूं एग्जाम्पल से। इसमें क्या है, जैसे रूट तीन, रूट तीन का रूट तीन में गुणा किया तो क्या बन गया तीन। ऐसा क्यों बनता है पता है? क्योंकि रूट तीन का तीन में गुणा करने पर मेरे भाई नौ आता है, और नौ का जो वर्गमूल है वो प्लस माइनस तीन होता है। यानी क्या हुआ, तीन एक अपरिमेय संख्या है, ये तीन भी क्या है, एक अपरिमेय संख्या है, ये भी एक अपरिमेय संख्या है, लेकिन इसका जो गुणनखंड आया कंप्लीट फाइनल में वो तीन क्या आया, एक अपरिमेय संख्या आया। ठीक है, समझ गए ना? कोई डाउट परेशानी तो बता देना। आगे बढ़ चलें, डन।
बात पक्की ना भैया? चलो एग्जाम्पल में और भी देख सकते हो, बहुत सारे एग्जाम्पल आप देख सकते हो। ऐसी दो करणियां जिनका आपस में मल्टीपल करने पर वो क्या हो जाए, मतलब अपरिमेय से वो परिमेय बन जाए। जैसे अंडर रूट सात, अंडर रूट सात का अंडर रूट सात में करोगे तो क्या आएगा, अंडर रूट उनचास आएगा। फाइनल में इसे सात लिख देते हैं। तो ये क्या है, ये क्या है, ये एक दूसरे के निरासन गुणनखंड है, ठीक है, निरासन गुणनखंड, जिन्हें इंग्लिश में बोलते हैं भैया रेशनलाइजिंग फैक्टर। ओके डन। इसका पूरा पीडीएफ PVR Study के Telegram channel पर भेजेंगे हम, ठीक है मेरे भाई। ओके चलो, अरे भाई एंड बहन एंड भैया एंड भाभी एंड अंकल आंटी मौसी मौसा सबको बोल रहा हूँ, चलो नहीं निराश नहीं होना, आगे बढ़े। कभी कभी कुछ ऐसा कमेंट कर देते हैं खतरनाक, इसलिए मैं सब बोल दिया, कोई किसी को ना कह रह जाए हमको नहीं बोला। चलो देखो, जैसे तीन अंडर रूट सात, इसका गुणा किया चार और अंडर रूट सात, इसमें क्या है अब ये करड़ी नहीं रह जाएगा। क्यों जानते हो, करड़ी का गुणा इसमें सिखा देता हूं, जो इनके आगे खोपड़ी में लटके रहते हैं ना, इनको आपस में गुणा करते हैं। अरे रुक जा, इनका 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 इनका, अरे इनका ऐसे ले लो ना, तीन का चार में, ठीक है भैया, और इनका अलग से कर लो, इनका अलग से कर लो इनका, हाँ। तो रूट सात का रूट सात में अभी मैं आपको सिखाया हूं, ये ऊपर लिया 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 करे रहे ना, हाँ ऊपर किया था ना रूट सात का सात में, तो क्या आया था पता है ना आपको क्या आया था? तो भैया हो सात आया था, लिख दो चाहे ऐसे सात लिख दो। तो तीन चौक बारह, बारह सत्ते चौरासी, या चार सत्ते अट्ठाईस, तीन आठ चौबीस, तीन दूना छः दो आठ, ठीक है एटी फोर। अब ये क्या है, ये करड़ी है क्या? नहीं है ना, यानी ऐसी दो करड़ियां जिनका आपस में मल्टीपल करने पर वो करड़ी ना रह जाए। जैसे इनका दोनों का आपस में मल्टीपल किया तो ये जो आया फाइनल में ये करड़ी नहीं है, तो ये क्या है, इसका निरासन गुणनखंड ये है। समझ में आया सबको? समझ में आया ना? किसी को कोई तकलीफ नहीं ना? नहीं ना, कोई तकलीफ नहीं ना? आगे बढ़े हम फिर। चल भैया चल भैया चल, जल्दी जल्दी से आजा, फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। चलो तो ये क्या आ जाएगा, तीन गुणा चार गुणा अंडर रूट उनचास बराबर तीन चौका बारह गुणा सात बराबर एटी फोर। एक और तरीका से कर दिया। अच्छा ए भाई रुको ना, पंद्रह अंडर रूट सात गुणा चार अंडर रूट तीन, इसका बताओ जल्दी बताओ इसका।
तुमको क्या लगा था कि हम ही करेंगे तो सर ना ही पूछेंगे। चलो बताओ कितना आएगा? ए लोचा हो जाएगा, इसे दे देंगे तो आएगा ही नहीं, तो बाद में गरियाए दोगे चुप्पे से। लो अब आ जाएगा ना। हम्म ठीक है, ये दोनों 19 है, वन नाइन नाइनटीन। DELED वाले छात्र ध्यान दें, अक्सर वो काफ़ी परेशान हैरान रहते हैं, उनकी अवस्था ये ऐसी होती, बाकी काफ़ी डिप्रेशन में रहते हैं, तो टेंशन नहीं लेने का है। DELED के तृतीय सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर की क्लासें प्रत्येक, ये देखिए दिन दिया गया तीन दिन, और तीन दिन आपका चतुर्थ सेमेस्टर का होता है, ठीक है, तीन दिन फोर्थ सेमेस्टर का। इसे टाइम याद रखिए रात दस बजे से, और इसी क्रम में आपका फर्स्ट और थर्ड भी होता है, तो यानी एक साथ में आपका फर्स्ट और थर्ड चलता है, एक साथ में आपका सॉरी फर्स्ट सेकंड चलता है, एक में थर्ड और फोर्थ चलता है, ठीक है। तो हर सप्ताह चारों नहीं चलती, दो दो चलती हैं, अपना एडजस्ट करिएगा। अगली क्लास में पढ़ेंगे करड़ियों की तुलना करना, छोटी और बड़ी करड़ी कैसे पहचानते हैं। जैसे देखो इन दोनों में कौन बड़ा है बताओ, फटाफट कमेंट करके बताओ इन दोनों में कौन बड़ा है। अगर मैं इनको बोलूं, इनका नाम रख दूं कुछ और, इनका नाम कुछ और, चलो अब मान लो इनका नाम रख दिया मैं छोटका, हाँ छोटका, इनका नाम बड़का, तो ये बताओ छोटका बड़का में कौन बड़ा है? अब बड़का का मतलब ये थोड़ी कि ये बड़ा है, मैं तो पूछ रहा हूं कौन बड़ा है। अब मान लो भैया कि छोटकी का नाम रख दिया ए और बड़की का नाम रख दिया बी, तो अब दोनों में कौन बड़ा है, इसको कैसे जानेंगे? अरे जैसे मैं आपसे पूछूं कि भैया हो नौ और बारह में कौन बड़ा है, तो कहोगे बुढ़बकी कौन पूछने की बात है, नौ और बारह में तो बारह बड़ा है, बता लोगे ना। तो वैसे मैं अगर पूछा कि इनमें और इनमें कौन बड़ा है, तो ये चीज मैं आपको सिखाऊंगा अगली क्लास में। अगली क्लास कब आएगी? आएगी, जरूर आएगी। देखिए साथियों मैं बताऊं, जो आप यूट्यूब पे अगर देख पा रहे हो, इसमें से कुछ क्लासें यूट्यूब पर डेमो के रूप में दी जाती हैं, तो किसी के दिल में तकलीफ नहीं होनी चाहिए कि आप यूट्यूब पे काहे दे रहे हो। रात के एक बजकर अठारह मिनट और कुछ समथिंग सेकंड हो रहा है, मैं इसको रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अभी फोन आया था स्टार्टिंग में, आपने सुना होगा, है ना, वो रात वाला फ़ोन था, आप समझ जाओ किसका था, पता नहीं किसका था, मुझे नहीं पता। चलो देखो समझो, अब ज़्यादा कुछ मत सोचो, ऐसा कुछ नहीं है। देखो अगला पार्ट कब आएगा मैं इसलिए बता रहा हूँ, बहुत मेहनत लगती है, बहुत मेहनत लगती है सब करने में और बहुत खर्चा लगता है, लेकिन आप लोग उसे नहीं समझते हैं, यूट्यूब पर व्यूज नहीं आते, शेयर नहीं करते, इसलिए अगले भाग आने में थोड़ा टाइम लगता है, ठीक है। तो अगर इस पार्ट्स के वर्तमान पार्ट के व्यूज पाँच हज़ार प्लस हो जाएंगे तो मैं अगला पार्ट तुरंत दे दूंगा, रिकॉर्ड अभी तुरंत जस्ट करूंगा उसको भी, ठीक है। अगर नहीं आएंगे, आप लोग अपनी ही जिद पे रहोगे एकदम कि नहीं हम शेयर नहीं करेंगे, तो हम अगला भाग आपको देंगे दस जनवरी को, दस जनवरी रात नौ बजे, ठीक है। तो या तो आप इंतजार करिए या इस वीडियो को खूब फैला दीजिए, शेयर कर दीजिए, अगला भाग कल ही आ जाएगा। जल्दी जल्दी पढ़ लीजिए, खत्म करिए, फ्री में पढ़िए, ठीक है। यूट्यूब पर फ्री में पढ़िए, एप्लीकेशन में आप जाओगे वहीं आप इलेवन नाइन नाइन से लेकर के टू डबल नाइन तक पे करते हो, है ना, करते हो ना। और हाँ, एक अभी बिना मौसम के आपको ऑफर दे रहे हैं, एक बिना मौसम के ऑफर दे रहे हैं, वो क्या है कि किसी भी छात्र छात्रा के जन्मदिन पर कोई भी कोर्स छः महीना या उससे अधिक लेने पर उसे पचास परसेंट का डिस्काउंट मिल रहा है। अगर आप चाहते हैं आपका भी हैप्पी बर्थडे है तो भैया ले सकते हैं इसे। हाँ ठीक है, आगे बढ़े। पहचान से मिला काम थोड़े समय तक टिकता है, लेकिन काम से मिली पहचान अनलिमिटेड होती है गुरु। आगे बढ़े, अब आगे बढ़ ही नहीं रहे, चल बढ़ जा। हाँ तो किसी के मन में कोई सवाल बताइए, कमेंट करिए फटाफट। हाँ मैं ये बोल रहा था, बिन मौसम का एक ऑफर है, अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं, अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं रेगुलर में मैं आपको बता दूं, यहाँ पर थोड़ा सा देख लीजिए, बस चंद सेकंड देख लीजिए, मैं आपसे कुछ मांग नहीं रहा हूँ, आप बिल्कुल नहीं देना, आप बिल्कुल फूटी कौड़ी नहीं देना, भाग जाना, लेकिन थोड़ा सा सुन तो लो, कम से कम लियो ना दियो, कम से कम देख ही लियो। तो इसमें क्या है, ये नब्बे दिन, ये एक सौ अस्सी दिन और ये तीन सौ पैंसठ दिन, ये आपके क्या होते हैं, प्लान होते हैं एप्लीकेशन में। देखो भैया, यहाँ पर हमारे आगे पीछे आधा दर्जन से ज़्यादा लोग काम करते हैं, हमने चार लाख पाँच लाख के गजट लगाए, इनका लोन जा रहा है, ईएमआई जा रहा है, तो आप लोग थोड़ा थोड़ा सहयोग करते हैं तो उससे कुछ सांस लेने की फुर्सत मिलती है, नहीं तो बहुत मुश्किल लगता है। ठीक है, तो ये आपका रेगुलर चार्ज है जो आपका फीस है एप्लीकेशन वाला, इसको हमने आपको एक डिस्काउंट पर बिना मौसम के ऑफर एक निकाला है अभी हाल ही में, जो कि पंद्रह जनवरी तक वैलिड रहेगा। ठीक है, अगर सीट रहेगी तो इसमें हम सीट जो है फिक्स किए हैं, पाँच सौ सीट मैक्सिमम मैंने करवाया है। होता क्या, एप्लीकेशन वाले ना एक एक बैच का एक सीट निर्धारित करते हैं, उससे ज़्यादा उसमें नहीं बना सकते हैं, रोल नहीं कर सकते हैं। तो इसमें मैंने पाँच सौ सीटें रखा हुआ है, जिसमें आपका जो टू डबल नाइन है इसका मैंने फोर एट्टी फाइव रखा हुआ है। ठीक है, और जो ये ये है ना, देख रहे हो ना, ये आपका फाइव वन फाइव है और पूरे साल भर के लिए अगर आप करते हैं तो ओनली फाइव डबल नाइन है। कहोगे ये कैसे इतना कम? हाँ बिल्कुल इतना कम। आप चाहें तो इसे ले सकते हैं। इसके लिए आपको इसका स्क्रीनशॉट लेकर के व्हाट्सएप पे भेजना होगा। व्हाट्सएप पे भेजेंगे तभी ये आपको मिल सकता है। और हाँ, तरीका सब बता देता हूँ यहाँ पे, सुन लीजिए, सुन लीजिए सुन लीजिए। इसमें 500 सीट है, केवल 500 सीट तक ही एडमिशन होगा। ठीक है, ये व्हाट्सएप नंबर है, अगर आप चाहें तो, नहीं तो यूट्यूब पर वेट करिए, अगला भाग आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ये व्हाट्सअप नंबर है, इस पर इसका स्क्रीनशॉट भेजें, या फिर एक काम करें, आप डायरेक्टली हमें इस नंबर पर पे करें। वैसे तो आप ऐप में जाके ले सकते हैं, इसका हम आपको प्रोमो कोड बताएंगे, अप्लाई करेंगे आप हो जाएगा। ये नंबर नीचे पीलका वाले पे ना, फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम, एटीएम सब कुछ है, इस पे आप डायरेक्ट पेमेंट करिए और पेमेंट करके फ़ोन करके बता दीजिए फलाने नाम से पेमेंट किए हैं, और आपको आईडी पासवर्ड भेज देंगे। ठीक है, तो चाहे तो कर लीजिए, नहीं तो इंतजार करिए, दस जनवरी को अगला आ ही रहा है, क्या करना है। ठीक है, बस आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत थैंक यू. हाँ, यहाँ पर ये भी लिखना जरूरी है, पंद्रह जनवरी, लास्ट डेट पंद्रह जनवरी, लेकिन इसका स्क्रीनशॉट भेजेंगे तभी ये वैलिड है। स्क्रीनशॉट आपको इसको व्हाट्सएप पे देना ही होगा, क्योंकि मैं इसको अपने किसी की टीम मेंबर को नहीं बताऊंगा, गुप्त रखा जाएगा। मिलते हैं फिर अगले सेशन में, बहुत बहुत थैंक यू। याद है ना, अगला सेशन दस जनवरी को आएगा, या फिर आप लोग शेयर कर दोगे तो फिर जैसे पाँच हज़ार व्यूज गए वैसे आ जाएगा। बता देना फ़ोन करके पाँच हज़ार हो गया अगला।